इस वीडियो में मैं अपना DL अभी बनवाया हूँ पूरे मतलब कि 12 पास होने के बाद फिर इसके बाद पूरा MBBS कम्प्लीट होने के बाद फिर फुरसत के टाइम मिले हमें तब जाके मैं अपना DL बनवाया है तो DL बनवाने में मैं एक चीज देखा कि जहां फाम भरवान स्य०्धेशन पर से चाहनों हो तुमिको किस बात के लीरी तुमको एक्जाम नतया पड़ी ना और एक्जाम में मतलब कि मेरी पोस्टिंग लगी थी सुल्तानपूर में में तो मुझे क्या पता चला कि उसमें और भधों ही जब मैं गया था टेस्ट देने तो उससे भी पूछा जो यहां पर बैटके एक्जाम ले रहा था ना तो उतने केस्टन होते हैं उतना याद कर लो और बेसिक बेसिक केस्टन रते जैसे रोट पर जा रहा है तो हमें साइन लगा हो वो दिमाग में बैटा लेना बाद में उसका मीनिंग खोज लिया करो बस उससे तुमारा काम बन जाएगा और बदोवे में आर्ट्यो वाल जब ह तो हम एक्जाम देने के तो बोला कि सर आपको 25 केस्टन पूछे जाएंगे मतलब 25 में से कांटीन्यू शिक्स सिप नहीं गलत करना है मतलब छट हो लगा ताल नहीं गलत करना है यार छट हो हलका फूलका अगर तुम पढ़े होगा तो आराम साही कर लो बस इतना मतलब अफ जादा कुछ नहीं लगता है तो तुम कर अपने जगा तुम खुद ही पैसा देकर आई हो एक जगा अब काहे तुम को बुरा लग रहा है तो वह जो 20-25 केस्टन हम से पूछे गए थे हो हम आज भी ध्यान है तो मैं उसका मतलब एक वीडियों सिर्क केस्टन ही बना आगे बस खाली यार तुद पॉइंट रहो मतलब देखो जिंदगी में टाइम बहुत कम है अगर कम टाइम में ज्याद अची सिखना तो यह तुद पॉइंट होना पड़े है तो उसलिए मैं सिर्फ केस्टन बना के डालूंगा सिर्फ वही देख लेना उसमें बस उतने केस्टन बना लोगे और गुमा फिरा को वही केस्टन पूछा जाता है हर साल तब ही तो बोलते हैं प्रिवेस एर केस्टन पेपर सॉल कर लो पास हो गया तो वही सेम चीज यहां भी है पचास ठो केस्टन है गुमा फिरा को तुम को उससी इंद पूछेंगे और वह तो केस्टन कर दो देखो तुमको सब पता चल जाएगा तो इसलिए एक्जाम टेनेट नेटर बेफाल तुम तीन अजार रुपया ना दो आराम से अपने स्फाम भरो या फिर फाम जाके काई भर वालो सबचास देखो वह उतनाम मेटर नहीं करता है तो मैं फानली बस यही कर रहा था क पर चाहिए और तुम अपने स्फाम पर चाहिए और लाश्म में वाइप और वालो जो नहीं चलाने आ रहा है तो हर जगा करें उसके लिए देना पड़ेगा 500 रुपया दे दो आराम से तुमारा सब कुछ हो जाएगा और मानलो तुम इतने सिंबल तुम रोड पे नहीं द देट पर जाके वही फार्म जमा करना होता है तुमारे मतलब फोड़ो लिया जाएगा इमेज जो नहीं प्रिए देखे जाते हैं हाल तो अफने नर्म है सारे नारमा लाजा आई आसा कोई फिंगर चोटा हो जैसे पॉली डिक्टाईल किसी किसमें होता है मतलब एक फिंगर तुम्हारा टिंपूरोरी डिल बना के देते हूं जो कि तुम्हारा छह महीने के लिए वैलिट होता साय, 6 महीने के लिए तुमको फिर जाना होता है मिनीमुम्हे एक महीने बाद जाओ आगे तो कुछ नहीं किया जाए कि फिर से भाई साइन थम तुम्हारा फिर से देखेंगे फिर से पोटो लिया जाएगा और फिर इसके बाद तुमको राइटिंग के लिए बोलेंगे अगर तुम राइट करोगे तो तो करो नहीं तो फिर इंडियाम को लपसन ही है भाई सीधी बात है तो सीधे 500 रुपिया फिर फानली एक हफ्ते से पंदरे दिन लगेंगे उसमें तुम्हारे डियलवन के चला आएगा